Excelsior News में आप सभी का स्वागत है। मैं उत्तेज गुप्ता। दर्शकों, इंडियन आर्मी जो है काफ़ी एडवांस हो रही है और कई तरह की टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। और इनके ट्रेनिंग पार्ट की बात करें तो ट्रेनिंग पार्ट में जो है वर्चुअल रियलिटी ट्रेनिंग सिस्टम को जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया, जिसमें जो है मिशन को आप फील कर सकते हैं और ट्रेनिंग के दौरान जो ट्रेनीज हैं उनको जानकारी दी जाती है। और जिस तरह से एक अगर हम सिस्टम की बात करें, जिस तरह से एक मिशन की बात करें, संजय जो है एक मिशन यहाँ पर दिया गया है जो वर्चुअली जो है उसको फील कर सकता है, उसमें ट्रेनिंग ले सकता है और ऑपरेशन को अंजाम देने के लिए, अपने मिशन को अंजाम देने के लिए जो है जिस तरह से इनका इस्तेमाल किया जाता है, वीआर हेडसेट का इस्तेमाल किया जाता है और उसके साथ कंट्रोल्स करने के लिए जो है ये इक्विपमेंट हैं। और इसके अलावा आपको बता दें कि गन स्टॉक जो है यहाँ पर आप फायरिंग करने के लिए जो है वो इस्तेमाल की जाती हैं और इन चीज़ों से वीआर हेडसेट से जो है आप उस स्पॉट पर जो है मेंटली जो है वहाँ पर आप पहुँच सकते हैं। वीआर वर्चुअल मोड के माध्यम से जो है आप उस स्पॉट को फील कर सकते हैं और ये इंडियन आर्मी का एक ट्रेनिंग का हिस्सा है जिसमें जो है अपने आर्मी के सोल्जर्स को, अपने जवानों को ट्रेन ट्रेन करते हैं।
वर्चुअल रियलिटी ट्रेनिंग के माध्यम से भारतीय सेना अपने जवानों को ट्रेनिंग देती है ताकि जवान वातावरण को महसूस कर सकें। वर्चुअल रियलिटी में कोई भी व्यक्ति कहीं भी हो सकते हैं जैसा वो चाहते हैं। वर्चुअल रियलिटी कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के माध्यम से अवास्तविक को वास्तविक बनाती है, यानी अनरियल को रियल बनाती है। वर्चुअल रियलिटी एक काल्पनिक दुनिया है जिसको कंप्यूटर सिस्टम के जरिए बनाया जाता है और किसी व्यक्ति को उसमें इस तरह से दिखाया जाता है कि संबंधित व्यक्ति को वास्तविक वातावरण का अनुभव होने लगता है। वर्चुअल रियलिटी कंप्यूटर पर मुख्य रूप से आंखों और आवाज़ से अनुभव की जाती है। वर्चुअल रियलिटी सामान्य रूप से 3D परिदृश्य होता है जिसे इसे संचालित करने वाला व्यक्ति परिवर्तन कर सकता है और वह ऐसा अनुभव करने लगता है मानो वह उस दुनिया में मौजूद हो। भारतीय सेना अपने जवानों को वर्चुअल रियलिटी ट्रेनिंग सिस्टम से दुश्मनों के क्षेत्र को महसूस करने के अनुभव करवाती है ताकि जब ऐसी कोई भी परिस्थिति उत्पन्न हो तो हमारे जवानों को अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में कोई मुश्किल ना हो।
बहुत ही ज़बरदस्त फील कर रहा है, जैसे मैं खुद अभी लड़ रहा हूँ, मतलब ये पहाड़ों के ऊपर चल रहा है, मतलब अमेजिंग। फर्स्ट टाइम ऐसा देख रहा हूँ कि मतलब जवानों के पास ऐसा भी आया है। बहुत ही ज़बरदस्त हेल्प मिल रहा है इससे। मुझे मतलब लग रहा है कि मतलब मैं भी खुद मतलब ना फील्ड पे हूँ, तो इनको भी लग रहा है कि मतलब ये पूरी ट्रेनिंग है।
जिस तरह से आप देख रहे हैं कि हमारी इंडियन टेक्नोलॉजी की बात करें, आर्मी की बात करें, वो काफ़ी एडवांस हो रही है। और जिस तरह से इस मोड की बात करें, इस मोड से जो है आप ऑपरेशन को जो है महसूस कर सकते हैं, अपने मिशन को जो है महसूस कर सकते हैं। और जिस स्पॉट में आपने जाना है उसकी ट्रेनिंग दी जा रही है कि फिजिकली जो है आप वहाँ नहीं हैं, लेकिन मेंटली जो है आप पूर्ण रूप से जो है वहाँ पर हैं, उस स्पॉट में हैं, उस स्पॉट को जो है महसूस कर रहे हैं। और इससे जो है अगर हम गन की बात करें तो गन किस तरह से आपको चलानी है, गन शॉट्स के बारे में भी जो है जानकारी दी जाएगी। भैया ये बताइए कि कैसा एक्सपीरियंस लग रहा है आपको?
इसमें मैं वर्चुअल एकदम जो रियलिटी में जो युद्ध के क्षेत्र में मैं अनुभव कर रहा हूँ वो पूरा इसमें फील कर रहा हूँ मैं। और मेरे को ऐसा लग रहा है जैसे मैं अभी रियलिटी में दुश्मन को, दुश्मन के इलाके में हूँ और उन्हीं को अटैक कर रहा हूँ।
तो आपको लगता है कि ऐसे जो इक्विपमेंट्स हैं वो काफ़ी हेल्प करते हैं?
हाँ सर, ऐसे इक्विपमेंट से एक अनुभव फील होता है जिससे हम मेन रियलिटी में जब कोई ऐसा कोई एनिमी के खिलाफ अटैक हो तो उसमें कैसे हम मूव कर सकते हैं, कैसे हम कोई एक्शन कर सकते हैं या जिस प्रकार हम प्लानिंग कर सकते हैं वो सारा कुछ कर सकते हैं सर।
बहुत बहुत शुक्रिया। जी हाँ, जिस तरह से हम इंडियन आर्मी की बात करें तो इंडियन आर्मी जो है वो काफ़ी कदम उठा रही है ताकि हमारे जितने भी सोल्जर्स हैं, हमारे जो जवान हैं, उनकी वैल्यू समझते हुए उनको ट्रेनिंग दी जा रही है। और जिस तरह से ये कदम उठाया गया है, ये कदम जो है वाकई जो है इनकी ट्रेनिंग का एक हिस्सा है और आने वाले समय में जो है ये स्पॉट की पूर्ण रूप से जो है जानकारी हासिल करने में इन्हें पूर्ण रूप से जो है मदद मिलेगी। इसी के साथ करण सिंह और मुझे यानी कि रितेश गुप्ता को दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे। नमस्कार।